अभी देखिए हम लोग बटन्स बनाएंगे, तो यहाँ मैं कमेंट कर देता हूँ बटन्स, और उसके बाद यहाँ पे सबसे पहले ऐड बटन, तो यहाँ पे मैं सेल्फ यूज़ कर रहा हूँ इसके लिए, तो मैं यहाँ लिखता हूँ self dot add underscore item underscore B T N, ठीक है, ये मेरा पहला बटन। और उसके बाद मैं यहाँ पे लिखता हूँ B T N bracket open close. आप सबको पता ही होगा कि बटन बनाने के लिए हम लोगों को बटन फंक्शन का यूज़ करना होता है। उसके बाद में इसका पेरेंट्स कौन सा फ्रेम, मतलब कौन सा फ्रेम में हम लोग रखने वाले हैं इसको, बटन फ्रेम में, तो यहाँ पे मैंने बटन फ्रेम रख लिख दिया। उसके बाद टेक्स्ट, अब टेक्स्ट किस लिए यूज़ करते हैं ये भी आप लोगों को पता ही होगा कि बटन के ऊपर में जो हम लोग लिखना चाहते हैं उसके लिए हम लोग टेक्स्ट का यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे ऐड आइटम मैं दिखाना चाहता हूँ बटन के ऊपर में। उसके बाद फिर यहाँ पे हम लोग फंट लिख रहे हैं और फिर ब्रैकेट ओपन क्लोज, और फिर यहाँ पे मैं टाइम्स न्यू रोमन यूज़ करने वाला हूँ, तो मैं यहाँ पे टाइम्स न्यू रोमन ले लिया हूँ। एंड then यहाँ पे कॉमा और यहाँ पे पंद्रह, that means का साइज मैं पंद्रह देने वाला हूँ फंड का। उसके बाद में इसको हम लोग प्लेस कर देंगे, तो यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ self dot add item B T N dot place not pack, place function का यूज़ करेंगे हम लोग, प्लेस, और उसके बाद x is equal to मैं यहाँ पे फिफ्टी दे दे रहा हूँ, and then y equal to मैं जीरो रख रहा हूँ, और उसके बाद में फिर कॉमा और वाइड देना चाहता हूँ मैं यहाँ पे, तो वाइड में दे दे रहा हूँ दो सौ, ठीक है। और अगर मैं आप लोगों को एक बार इसको कंपाइल करके दिखाऊं तो देखिए यहाँ पे बटन आ रहा है हमारा ऐड बटन। इसी प्रकार से मुझको और बटन्स चाहिए, तो मैं क्या करूँगा, मैं यहाँ से इसको कॉपी कर लूँगा और उसके बाद मैं यहाँ पे पेस्ट कर दूँगा। दो तीन चार पाँच और एक छः, ठीक है, छः बटन चाहिए। तो यहाँ पे आपका एक हो गया ऐड आइटम, एक मैं यहाँ बनाना चाहता हूँ आपका C A L C calculate button, ठीक है, कैलकुलेशन करने के लिए सी ए एल कैलकुलेट underscore B I L L bill. तो यहाँ पे भी इसी चीज़ को लिखना होगा। तो मैं लिख देता हूँ C A L C underscore B I L L bill. और then यहाँ पे लिखा हुआ क्या आएगा, कैलकुलेट बिल। तो कहाँ गया इसका टेक्स्ट, एट आइटम का जगह में यहाँ हम लोग लिख देंगे सी ए एल सी calculate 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 bill, B I L L bill. और उसके बाद इसका एक्सपोजिशन जो रहेगा, देखिए 200 तो उसका लेंथ ले ले रहा है और फिर प्लस 50, तो 250 तो ऐसी हो जा रहा 250, और 50 का डिस्टेंस तो टोटल हो जाएगा यहाँ पे 300। ठीक है, नेक्स्ट ये जो बटन होगा, ये बटन होगा आपका सेव करने के लिए। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ सेव, और यहाँ आइटम का जगह मैं लिख देता हूँ B I L L bill, और यहाँ पे भी मैं लिख देता हूँ S A V E save, और यहाँ पे आइटम का जगह मैं लिख देता हूँ B I L L bill. उसके बाद यहाँ पे ऐड बिल के जगह में मैं यहाँ पे लिख देता हूँ save bill, S A V E save V I L L bill. ठीक है, और then अब यहाँ पे इसका जो पोजीशन शुरू होगा वो होगा कितना, देखिए 300 और 200 500 और 50 का डिस्टेंस तो 550। Okay, and then next button जो चाहिए वो मेरे को प्रिंट करने के लिए चाहिए, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ P R I N T print, और यहाँ पे आइटम ज़रूरत है नहीं, यहाँ पे डायरेक्ट प्रिंट अंडरस्कोर बटन लिख देते हैं, और यहाँ पे भी मैं लिख देता हूँ P R I N T print underscore button, और यहाँ पे मैं सिर्फ दिखाना चाहता हूँ क्या लिखा हुआ आएगा, P R I N T print. और उसके बाद में फिर यहाँ पोजीशन जो होगा, देखिए 500 और 200 दोनों को अगर हम लोग 500, यहाँ पे 550 करना पड़ेगा, सॉरी हाँ, और यहाँ पे आपका हो जा रहा है 750, मतलब यहाँ 800 करना पड़ जाएगा। अब यहाँ पे फिर नेक्स्ट बटन जो रहेगा वो हम लोग बनाना चाहते हैं रीसेट बटन, तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ रीसेट, ठीक है, और यहाँ ऐड टेक्स्ट का जगह में भी क्या आएगा, रीसेट, अरे यार रीसेट, ओके। एंड then यहाँ पे भी हम लोग इसको चेंज कर देते हैं रीसेट, और then ये जो पोजीशन होगा यहाँ पे ये हो जाएगा आपका 1050, और कुछ चेंज करना है नहीं। उसके बाद लास्ट यहाँ पे एक बटन रहेगा, ये होगा आपका एग्जिस्ट बटन, तो यहाँ मैं लिख देता हूँ एग्जिस्ट, यहाँ पे आइटम दरकार नहीं है, ऐसे एग्जिस्ट बटन, और यहाँ पे भी मैं लिख देता हूँ एग्जिस्ट बटन और उसके बाद इसका जो पोजीशन होगा ये आएगा यहाँ पे तेरह सौ से, तेरह सौ। एंड then यहाँ पे लिखा हुआ क्या आएगा, यहाँ पे लिखा आएगा एग्जिस्ट, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ एग्जिस्ट। और उसके बाद एक बार मैं इसको रन करता हूँ तो देखिए यहाँ पे बटन आ गया, add item, calculate bill, save bill, print, reset और एग्जिस्ट।